हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education & News. सबसे पहले तो मैं बधाई देना चाहूंगा उन सभी बच्चों को जो आज और कल फार्मेसी, BPT और paramedical, post basic BSc nursing और एमएससी नर्सिंग का ऑनलाइन एग्जाम देने जा रहे हैं। सभी स्टूडेंट को मैं बधाई देना चाहूँगा जिनका ऑनलाइन एग्जाम है 2 जनवरी को और 3 जनवरी को। मैं ये बात क्लियर कर देना चाहता हूं कि 2 जनवरी को एग्जाम है मेरे दोस्तों फिजियोथेरेपी का यानी BPT का और फार्मेसी का, और 3 जनवरी को एग्जाम है पैरामेडिकल का। तो सभी स्टूडेंट से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि बिना किसी प्रेशर, बिना किसी तनाव के, बिना किसी टेंशन के सेंटर पे पहुंचना है। ठीक है, सेंटर पे एग्जाम के समय से 1.5 घंटे पहले पहुंचे, कम से कम 1 घंटा और 30 मिनट पहले आप सेंटर पर पहुंच जाएं और बढ़िया शालीनता के साथ, अनुशासन के साथ एग्जाम दें। किसी भी नकल के साधनों का उपयोग न करें, किसी पर भरोसा नहीं करें। बहुत से लोग आपको झांसा दे सकते हैं कि मैं तेरा एग्जाम पास करवा दूंगा, मुझे इतना रुपए दे दे, ठीक है ना। तो इस तरह के झांसे में मत आना मेरे दोस्तों। ये ऑनलाइन एग्जाम है, बिल्कुल व्यवस्थित होता है। Rajasthan university of health science का कोई भी पेपर आउट नहीं होता, ठीक है। बहुत से इसके प्रोटोकॉल है मेरे दोस्तों, तो इसलिए किसी भी प्रकार के बहकावे में नहीं आना है, बढ़िया तरह से परीक्षा देनी है। तो pharmacy, paramedical, physiotherapy, BSc nursing, sorry post basic BSc nursing और एमएससी नर्सिंग, इन कोर्सेज की online exam, computer based exam जो है वो 2 और 3 जनवरी को होगा, ठीक है मेरे दोस्तों। केवल और केवल अब बीएससी नर्सिंग ही एक ऐसा कोर्स है जिसकी परीक्षा नहीं हो पाई है, तो बीएससी नर्सिंग का एग्जाम मेरे दोस्तों जनवरी के लास्ट सप्ताह में होगा और करीब करीब 15 जनवरी तक बीएससी नर्सिंग के एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे, क्योंकि इस बार बीएससी नर्सिंग का एग्जाम ऑफलाइन मोड में होगा, ठीक है। अब एक दो चीजें और है जो आपके जानने की है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि मेरे दोस्तों कोविड जो है, कोरोना जो है पैर पसार रहा है, तो इसलिए आपको दिखावे के लिए मास्क नहीं लगाना है। आपको एक N95 या जो भी आप, आपको सूटेबल लगे, चाहे सर्जिकल मास्क यूज करें, बट एक बढ़िया क्वालिटी का बढ़िया अच्छा मास्क यूज करें आप, ठीक है। हैंड सैनिटाइजर का यूज करें आप, ठीक है। और अगर आप बस में सफर कर रहे हैं तो भी थोड़ा ध्यान रखना मेरे दोस्तों। जयपुर में कोविड ज़्यादा, पूरे राजस्थान में जितने केस आ रहे हैं उसके बराबर जयपुर में आ रहे हैं, तो थोड़ा भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं जाए तो बढ़िया है। एग्जाम देने के तुरंत बाद आप वापस घर पहुंच जाएं। ऐसा नहीं हो कि एग्जाम देने के बाद ये सोच लें थोड़ा घूम के आ जाते हैं, ठीक है, तो वो ठीक नहीं है। तो ये भी इस बात का भी ध्यान रखना। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपको चिंतित नहीं होना है, टेंशन नहीं लेनी है और नेगेटिव मार्किंग नहीं है मेरे दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। बहुत से बच्चे ऐसा नहीं होगी नेगेटिव मार्किंग के डर से आप कहीं प्रश्न खाली मत छोड़ के आ जाना। सभी के सभी प्रश्न अटेंड करने हैं, और प्रश्न किस तरह से करने हैं, ऑनलाइन कैसे प्रश्नों पे टिक करना है, ठीक है, कैसे मार्क करना है, उसका वीडियो मैंने मेरे दोस्तों डाल दिया है। कल मैंने उसका वीडियो अपलोड किया था, पूरा सत्रह मिनट का वीडियो था, उसकी लिंक भी मैं अभी नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जिन बच्चों को ऑनलाइन एग्जाम देने की प्रक्रिया मालूम नहीं है वो उस वीडियो को देख लेना, आपको पूरी प्रक्रिया समझ में आ जाएगी, ठीक है। और एक बात कह देना चाहता हूं, जैसे ही आप ऑनलाइन एग्जाम देने के लिए सेंटर पे जाते हो, ठीक है ना, तो ऐसी परिस्थिति में दो चीज़ें आपके पास होनी बहुत ज़रूरी है। एक तो आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड होना चाहिए आपके पास में, और एक आपके पास मेरे दोस्तों ओरिजिनल आईडी प्रूफ होनी चाहिए, ठीक है। एक तो प्रवेश पत्र की फोटोकॉपी और एक ओरिजिनल आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड वगैरह। आधार कार्ड की फोटोकॉपी वगैरह की ज़रूरत है नहीं, फिर भी आप अपने पास एक आध फोटोकॉपी रख सकते हैं। और एडमिट कार्ड की भी एक्स्ट्रा एक आध फोटोकॉपी आप पास में ज़रूर रखें, ठीक है, ताकि वो दूसरा एडमिट कार्ड फट जाए, खो जाए तो ये काम आ जाएगा, ठीक है। और एक अपने पास फोटो ज़रूर रखें, लेकिन अगर आपने फोटो एडमिट कार्ड पर लगा दिया है तो फोटो की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है, किसी भी प्रकार की ज्वेलरी पहन के नहीं जाना है, रिंग हो गई, गले की चेन हो गई, ठीक है ना, इस तरह की चीज़ें आपको सेंटर के अंदर ले जाने नहीं दी जाएगी। अगर आपके साथ में कोई आपके गार्जियन है तो उनको दे करके जाएं, ठीक है। और इसके अलावा मेरे दोस्तों एग्जाम इतनी बढ़िया तरह से देना है, एक परसेंटेज भी टेंशन मत लेना। आप ये मत सोच लेना कि ये आपकी ज़िंदगी का आखिरी एग्जाम है, ये कभी मत सोच लेना। किसी भी एग्जाम को देने जाते हो तो ये कभी मत सोचना कि ये आपकी ज़िंदगी का आखिरी एग्जाम है, बस इसमें सिलेक्शन नहीं हुआ तो पता नहीं क्या हो जाएगा। ये अगर आपने सोच लिया तो आप गलत सोच रहे हैं मेरे दोस्तों। यह भी एक नॉर्मल एग्जाम की तरह एग्जाम है, ठीक है ना। एक नॉर्मल एग्जाम समझ के एग्जाम देना, प्रेशर में नहीं आना, ठीक है। बढ़िया बात है, नंबर आता है, सिलेक्शन होता है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं होता है तो और मेहनत करेंगे और प्रयास करेंगे। ऐसा तो है नहीं कि ये कोर्स बंद हो रहा है, ऐसा तो है नहीं ना। तो इसलिए भैया बढ़िया तरह से, ठीक है ना, हर एक क्वेश्चन को अटेंड करना है, टाइम का पूरा ध्यान रखना। दो घंटे का पेपर है, हर एक क्वेश्चन को एक मिनट से ज़्यादा टाइम मत देना, इस बात का आप क्या रखना, ध्यान रखना, ठीक है। और कोई भी नया अपडेट आएगा मैं आपको बताता रहूँगा। और साथ ही साथ आपका जैसे ही पेपर कंप्लीट हो जाए तो आपके किस प्रकार का पेपर का लेवल रहा है, किस तरह के क्वेश्चन आए हैं, मुझे व्हाट्सएप पे ज़रूर बताना। क्योंकि आज शाम को मेरे दोस्तों इवनिंग की क्लास जो है बायोलॉजी की, केमिस्ट्री की आज हो नहीं पाएगी, क्योंकि आज शाम हमारे इंग्लिश मीडियम स्कूल का इनॉग्रेशन कार्यक्रम है जो चार बजे से लाइव प्रसारित होगा। तो आप भी उस कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं, आप भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ सकते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। तो ये भी एक बड़ी जानकारी मैं आपको बता देना चाहता हूँ।
इसके अलावा मैं एक बात ये भी कहूँगा कि मेरे दोस्तों, आपने ये एग्ज़ाम दे दिया, एग्ज़ाम देने के बाद में आज इवनिंग में मैं इसके कट ऑफ का भी एक वीडियो बनाऊंगा, पेपर का किस तरह का क्या लेवल रहेगा उसका वीडियो बनाऊंगा, और बाकी इसकी जो कट, इसका कट ऑफ क्या किस तरह से रहेगी वो कल इसकी की जारी हो जाएगी। कल दो चीज़ें इस RUHS की वेबसाइट पर आपको मिलेगी मेरे दोस्तों। एक तो इस वेबसाइट पर कल जारी हो जाएगी की, और एक इस वेबसाइट पर कल जारी हो जाएंगे BPT के, फिजियोथेरेपी, BPT, BPT के और फार्मेसी के और पैरामेडिकल के पेपर। जैसे ही आपका पेपर हो जाएगा मेरे दोस्तों, तो अगले दिन आपने जो ऑनलाइन पेपर दिया है वो अगले दिन पेपर जो है इस वेबसाइट पर अपलोड कर देंगे, ठीक है। और फिर आप जो है उस पेपर के अंदर आपको कोई आपत्ति लगे, कोई क्वेश्चन गलत प्रिंट हुआ हो या किसी ऑप्शन के अंदर कोई गड़बड़ी हो, तो आप आपत्ति भी लगा सकते हो, आपको मौका दिया जाएगा एक दो दिन का। तो ऐसे कोई अगर प्रश्न आपको लगे तो आप मुझे ज़रूर बताना, अपन जो है बढ़िया तरह से आपत्ति लगाएंगे, यूनिवर्सिटी तक उन प्रश्नों को भेजेंगे, ठीक है। और बाकी सेंटर में, सेंटर में आप जो है किसी भी तरह से डिस्टर्ब नहीं होना है। अगर आपको कोई डिस्टर्ब करने का प्रयास करे, आपका अड़ोसी पड़ोसी दाएं बाएं जो भी बैठे हैं, तो आप तुरंत वीक्षक को बताएं, ठीक है। किसी भी प्रकार की आपको संदिग्ध गतिविधि लगे आपके सेंटर पर, आप तुरंत सेंटर सुपरिटेंडेंट को इस बात की सूचना दे सकते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। तो ये सभी जानकारी है आपको ध्यान में रखनी है। टाइम पर सेंटर पर पहुंच जाओ तुरंत आप, ठीक है ना। कुछ बच्चों का तो अभी एग्जाम शुरू होने ही वाला है और कुछ बच्चों का इवनिंग में, शाम के टाइम दोपहर में एग्जाम है और कुछ बच्चों का कल एग्जाम है। तो मैं तो सभी से आग्रह करूंगा कि आप समय पे सेंटर पे पहुंचो या सेंटर एक बार विजिट करके आ जाओ। विशेषकर जो पैरामेडिकल के बच्चे हैं उनकी संख्या ज़्यादा है, ठीक है, फार्मेसी वाले बच्चों की भी संख्या ज़्यादा है, तो आप सेंटर को पहले देख के आ जाओ, ठीक है ना, कि आपका सेंटर कहाँ पे है क्या है, ताकि फिर दोबारा जाने में आपको सुविधा रहे, ठीक है। बार बार पूछना नहीं पड़ेगी ये सेंटर कहाँ पे है क्या है, ठीक है। इन सारी बातों का क्या रखना है, ध्यान रखना है। और आपको कोई भी दिक्कत हो, किसी भी प्रकार की परेशानी हो, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताएं, ठीक है। मेरी तरफ से पूरी हेल्प होगी, ठीक है, पूरा सॉल्यूशन होगा। किसी बच्चे को अगर एग्जाम से पहले किसी तरह की जयपुर में दिक्कत हो रही है, तुरंत मुझे मैसेज करना मेरे व्हाट्सएप पे, मेरे तरफ से, ठीक है, जैसी मदद हो पाएगी मैं करने का प्रयास करूंगा, ठीक है मेरे दोस्तों। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।